तो कल हम लोगों ने equations of motion का proving देखा था equations of motion को groove करने के दो method थे analytical method और graphical method दोनों method कल हम लोगों ने पढ़ लिया था आज हम लोग पढ़ेंगे last topic इस chapter का जिसका नाम है uniform circular motion इस chapter का last topic uniform circular motion और उसके बाद हम लोग लगाएंगे numericals ठीक है exercise NCRT के numericals में एक एक numericals आपको बताऊंगा NCRT में जितने भी numericals दिये गए हैं वो सारी numericals में आपको समझाऊंगा और उसके बाद जितने भी numericals आपकी optional book में हैं जैसे GRBA किसी के पास किसी के पास हैस्चान्द है तो अलग अलग publications की book है उसको आप लगाईए उसके numericals आप लगाएंगे अगर आपको नहीं आते हैं कोई numerical नहीं आता या समझ में नहीं आता तो फिर आप उससे खूँ सकते हैं ठीक है फिलाल अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं uniform circular motion इस चेक्टर का last topic uniform circular motion इसमें सबसे पहले आपको समझ में क्या आ रहा है दो चीज़ें है uniform है और circular है motion कैसा होगा circular motion होगा लेकिन कैसा circular होगा uniform circular motion होगा मतलब एक object जो होगा वो किसमें चलेगा वो एक circular path में चलेगा एक object जो होगा वो कहां चलेगा एक circular path पर vary करेगा अगर आप एक circle कोई ground है circular ground है उसके चारो तरफ अगर आप डौड रहे हो तो आप कैसा motion कर रहे हो circular motion कर रहे हो मतलब आप यहां से चलनाे start करते हैं इस point से चलनाे start करते हैं point P माल लेते हैं point P से चलना finalmente और वापस एक चकर जितने टाइम में लगाते हैं बार-बार वही उतने ही टाइम में एक चक्कर कम्प्लीट होता है मतलब अगर आप एक राउंड एक राउंड अगर माल लीजे आप तीस मिनिट में लगाते हैं तो आपके जितने भी राउंड आप कल्कुलेट करोगे कि जितने भी राउंड लोगे माल दो 40-50 जितने भी राउंड आप लगाओगे हर एक राउंड 30 मिनिट में ही कम्प्लीट हो रहा है तो ऐसे मोशन को कहा जाता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन बास समझ में आई विटा हम जानते हैं कि हमारी अर्थ जो है वो सन के अराउंड रिबुलिट करती है हमारी अर्थ सन के चारो तरफ घूंती है हर साल साल में कितने दिन होते हैं विटा 365 दिन होते हैं और हम जानते हैं कि अर्थ हमारी 365 दिन में सन का एक चक्कर कंप्लीट करती है क्या किसी साल ऐसा होता है कि एक चक्कर लगाने में 366 दिन या 380 दिन लग जाएं किसी को होता है क्या नहीं 366 नहीं होता है नहीं होता नहीं होता reality में हर एक साल हर एक साल यह हां और six hours होते हैं न 365 days and six hours वो चार एक दिन बना देते हैं हम लोग लेकिन होता क्या है कि जो calculation है जो revolution time है वो तो fix है ना revolution time क्या है वेटा circular motion ऐसे motion को uniform circular motion कहा जाता है जब आप fan on करते हो अगर fan की एक blade पर fan की एक blade पर अगर आप एक balloon बांद दो एक balloon बांद दो अगर आप रस्ती से बांद करके एक balloon बांद दो तो जो balloon का motion होगा वो कैसा होगा uniform circular लो मोशन होगा क्योंकि फैन इक्पली स्पीड से चल रहा है यूनिफर्म सर्मिलर मोशन होगा बास समझ में आई भी टा है लिए विटा इस रिक्ता में से निए अगया अगया आपको इसकी ड्यसिन मिल जाएगी ठीक है तो टॉपिक यहां से खताम होता है चेप्टर कम्प्लीट होता है अब हम पढ़ेंगे NCRT Numericals NCRT के Numericals पढ़ेंगे NCRT के Numericals पढ़ेंगे Numericals कह सकते हो या फिर आप कह सकते हो NCRT की जो exercise दी हुई है सभी के पास NCRT books होंगी जिसके पास है NCRT book वो NCRT book open कर ले मैं questions को explain करना स्टार्ट करूंगा question number first से start करेंगे question number first NCRT आप लोग book open कर लीजे question आप लोगो सामने लिखता जाएगा ठीक है तो चलिए start करते हैं पहला question and athlete completes one round of a circular track of diameter 200 meter in 40 seconds एक athlete है एक घावक है वो एक circular track में circular track में दोर रहा है जिस circular track की diameter कितनी है 200 meter है 200 meter एक circular track की dimensions diameter है 200 meter और उसमें वो complete करता है एक round complete करने में उसे time लगता है 40 seconds का एक round complete करने में 40 seconds का time लगता है आप से पूछा जा रहा है what will be the distance covered and the displacement at the end of two minutes 20 seconds two minutes 20 seconds के बाद two minutes 20 seconds के बाद उस आदमी या उस athlete की displacement और distance कितनी होगी यह आपको बताना है उस athlete की distance या displacement कितनी होगी after two minutes 20 seconds we have to calculate the distance and displacement कि तो सबसे पहले पीटा लेट आस टेकन सरकुलर ट्रैक और डामीटर 200 मीटर लेट कर लेते हैं कि एक सर्कुलर ट्रैक है जिसका डामीटर कितना है तो रेडियस कितनी होगी अगर डामीटर डामीटर 200 मीटर है तो रेडियस कितनी होगी बेटा रेडियस होगी हमारी 100 मीटर रेडियस कितनी होगी 100 मीटर according to question he completes one round he completes one round in 40 seconds 40 seconds में वो एक round complete कर लेता है मान लीजे अगर वो athlete यहां से चलना start किया था अगर वो athlete यहां से चलना start किया था तो वापस इसी point पर कितने time बाद आएगा वापस इसी point पर कितने time बाद आएगा after 40 seconds 40 seconds के बाद वो यहीं पर मिलेगा बास समझ रहे हो one complete round का मतलब होता है कि आप आप जहां से start किये थे circular point में आप वहीं पर आ जाओ और उसे कहा जाता है वन राउंड तो एक राउंड यहां से two into 60 plus 20 it becomes 140 seconds कितने बेटें कितने आएंगे बेटा 140 seconds आएगा वाद समझ रहे हो तो एक आदमी 40 seconds में एक एथलीट 40 seconds में एक राउंड कम्प्लीट करता है तो 140 seconds में कितने राउंड कम्प्लीट करेगा 140 seconds में कितने राउंड कम्प्लीट करेगा जब को 40 seconds में one round है तो 120 seconds में हाँ three and a half three and a half good three and a half मतलब अगर वो point A से चलना स्टार्ट किया था तो आफ्टर two minute 20 seconds two minute 20 seconds के बाद वो यहां पर होगा वो आदमी यहां पर point B पर होगा वाई एक राउंड कम्प्लीट हुआ 40 seconds दूसरा राउंड 80 seconds तीसरा राउंड 20 seconds और उसके बाद 120 के बाद वो 20 seconds यहां पर पहुंचेगा बीद में बास समझ रहे हो तो डिस्टेंस कितनी होगी कितनी होगी कितना रांड लिया है कितना रांड लिया ठी रांड पहले तो थ्री रांड की बात करते हैं मैं तो है झिंडme Leo सुराविक न थी चैश्व का मतलब क्या होता है गलाचाय डियंडबका मतलब क्या श्वथ स्टेपल स्टू कि ओर एकंग्ड कंप्लीट करने में कितना डिस्टेंस कवर करेगा एक round में कितना distance कवर हुगा नइ वेटा 2ensa 2 pi r the circle ketz circumstance बैरी गुड de프ाय आर circle का सरकमफरेंस क्या होता है 2 side r कितना distance कवर करेगा एक round में एक round में इतनी distance कवर करेगा इसको आप calculate करो तो 7 by 2 multiply by 2 और कितना है रेडियस हंड्रेड तो से सेवन कैंसल हो गया टू से टू कैंसल हो गया 22 इंटू हंडड़ इट डिकंस 2200 मीटर इतना डिस्टेंस कवर करेगा इतना डिस्टेंस कवर करेगा ठीक है बेटा इसित डिस्टेंस कितना होगा डिस्टेंस डिस्टेंस इनिश्यल अटिशन देखिए इसकी इनिश्यल पोजीशनग कहा होगा है इनिशेल पोजीशन ए है और फाइनल पोजीशन क्या है कि फाइनल पोजीशन भी ए इन दोनों की बीच की शौटेज डिस्टेंस क्या है इजार हैं हुआ है कि दफ्ट डायन वाली जो लाइन है वही तो उसकी शौ्टेज दिस्टे शेत्स है तो ट्सक्तिक कितना हो在 इसक्रेश्मेंट हो गया 200 मीटर यहां से यहां तक की डिस्टेंस डाइमीटर के बराबर ही तो है तो बैस डाइटी लिख देंगे इनीशल पोजिशन फाइनल पोजिशन पता है क्लियर है कि स्क्रेंशाट लीजिए जल्दी से नेक्स्क्रेंशन पर चलते हैं हो गया कि अगर कर सको तो कर सकते हो कि अगर आपको अगर इच्छा कर रही है कि आप निमेरिकल कॉपी अलग बनाना चाहते हो तो अलग भी बना सकते हो अगर उसी कॉपी में लिखना चाहते हो तो उस कॉपी में भी लिख सकते हो आप चाहो तो numerical के लिए अलग से copy बना सकते हो नहीं तो अगर आप चाहते हो उसी में लिखना चाहते हो तो उसमें भी लिख सकते हो कोई जोशफ क्या करता है एक रोड़ पर कितने मीटर लंबी रोड पेटा 100 मीटर लंबी रोड़ वह समझ चीज को यह 300 मीटर की रोड है 300 मीटर की रोड पॉइंट A से पॉइंट B तक कितने मीटर लबी रोड है 300 मीटर 300 मीटर रोड है और क्या करता है यहां से यहां तक चलता है बटा A से B तक जाता है कितने टाइम में टू मिनट थर्टी सेकेंड में इतने टाइम में टू मिनट थर्टी सेकेंड तू मिनट थर्टी सेकेंड में वह यहां से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाता है आगे क्विशन पढ़ते हैं अब टा आए और तो लिखा है अगे अगे और ये लिटा एंड टूंस और टूंस एरॉंड और जॉंस एंड बैक टूंस इन अनधर वन मिनट और इसके बाद क्या करता है पॉइंट बी से वापस आता है वो 100 meter distance cover करता है, वैक आ रहा है, कितने meter की distance cover करता है, 100 meter की distance cover करता है, और point C पर आ जाता है, देखो आपर लिखा हुआ है, point C पर लिखा हुआ है, है न, देखो, turn around and jogs 100 meter back to point C in another one minute, अगले एक minute में, यानि यहां से B से C तक वापस आने में, B से C तक वापस आने में, उसे कितना time लगता है, one minute का time लगता है, question समझ रहा हूँ, what are, अब आगे question पूछ रहा है, what are Joseph's average speed and velocities, average speeds बतानी है और average velocity बतानी है, क्या बतानी है, आपको average speed और average velocity in jogging from A to B and A to C, A से B तक के लिए बतानी है, और A से C तक के लिए बतानी है, बात समझ रहा हूँ, चलो, पहले, हाँ, good, good, पहले हम find करते हैं from A to B, A to B, ठीक है, A से B के लिए average speed निकालते हैं, पहले distance निकाल लेते हैं, displacement निकाल लेते हैं, time निकाल लेते हैं, A से B के लिए देखो, A से B के लिए, distance कितनी है बतानी है, A से B के लिए, distance कितनी है, 300 meter, displacement कितनी है, displacement भी 300 meter ही है, displacement भी 300 meter है, और time क्या है, time कितना है, time है 2 minutes, 30 seconds, इसको total seconds में convert कर लो, इसको total seconds में convert करोगे, तो 2 into 60 plus 30, it becomes 150 seconds, सही है, समझ में आ रहा है सबको, average speed बताईए, average speed मतलब total distance upon total time, distance कितना है, 300, time कितना है, 150, cancel करेंगे तो आ जाएगा, 2 meter per second, average velocity निकालेंगे, average velocity, 300 displacement है, time है, 150, 2 meter per second, यह भी 2 meter per second ही आ गया, समझ में आ गया, यह तो आसान था, अब second वाले question में देखो, दिमाग लगेगा second वाले में, फस्ट वाला तो आसान था, रफ करें, चलिए, second वाला देखिए, जब A से C तक की बात हो रही है तब, A to C, A to C के लिए distance बताईए, तो distance कितना हो गया, distance हो गया, 400 meter, सही कास अबने, 400 meter वही, A से B तक गया है, B से C वापस आया है, तो कितना हो गया, 400 meter हो गया है, displacement कितना है, displacement कितना है, 200 meter, good, initial position, final position की 20 की distance कितनी है, 200 meter है, time बताईए, 3 minute 30 seconds, good, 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 3 minute, और 30 seconds, calculate करेंगे तो 210 seconds, very good बिटा, average speed बताईए, average speed, total distance, 400, total time, 210, calculate कर लीजेगा, answer मिल जाएगा, average velocity, average velocity, 200 upon 210, बास समझ में आ गई, किसे को कोई problem, सब को समझ में आया है ने, बेड़ा, इसमें क्या हार्ड है, यार, सारे questions तो आसानी से कर ले रहे हो, कितने ज़ादा questions लगाओंगे, जितना ज़ादा लगाओंगे, concept उतना ज़ादा clear होगा, और उतने confusion कम होगे, जितना ज़ादा पॉडोगे, जितना ज़ादा कोईशिस करोगे, मैंनत करोगे उतना जादा आपकी कंफ्यूजन्स उतने जादा डाउंस क्लियर होते जाएंगा क्वेशन अमबर थर्ड देखिए अब्दुल वाइल ड्रैविंग टु स्कूल अब्दुल नाम का एक व्यक्ति है वह कहां जा रहा है स्कूल जाता है ड्राइब करता है कम्प्लियूट्स दा एवरेज स्पीड फॉर रिस ट्रिप टुभी 20 km पर आर उसकी average speed कितनी है 20 km पर आर है on his return trip जब वो वापस आता है along the same route same route से वापस आ रहा है there is less traffic and the average speed is 30 km पर आर और जब वो वापस आ रहा था तो traffic कम था और उसकी average speed कितनी हो गई 30 km पर आर हो गई what is the average speed for Abdul's trip Abdul के trip की total average speed बताईए total average speed बताईए यह आपसे पूछा जा रहा है तो देखो इसको थोड़ा साम deeply में solve करते हैं फिर आपको एक trick बताएंगे इसको solve करने की ठीक है देखो मानलों यह अब्दूल का घर है house हो गया और यह अब्दूल का school है ठीक है यह school है वो जा रहा था house से स्कूल गया और इसकूल से घर आया सेम डिस्टेंस से रूट से आया है देखो ध्यान डखना question में रखा लिखा गया है सेम रूट से मतलब सेम रास्ते से से जाने का मतलब यह है कि जितनी distance जाने में cover हुई थी उतनी distance आने में भी cover होगी बास समझ रहो distance सेम होगी मतलब हम distance को x मान ले हम distance को x मान लेते हैं हम मान लेते हैं कि distance कितनी है पिटा x है और average speed कितनी है जाते time जाते time average speed दिखा रहा है question में दे रहा है average speed कितना है 20 average speed का formula होता है total distance upon total time तो जाने में distance x लगा जाने में distance x और मान लेते हैं कि time t1 लगा होगा जाने में time t1 लगा होगा तो 20 equals to x upon t1 समझ में आया कहां से आ गया average speed का formula लगा है total distance upon total time तो यहां से हम time निकाल सकते हैं क्या बेटा time कितना आएगा x upon 20 बोलिए time कितना आएगा x upon 20 आएगा जब वो वापस आ रहा था तो उसकी average speed कितनी थी 30 30 बेटा 30 दे रखता है हाँ 30 है हाँ 30 है हाँ पुरानी बुक है न तुम्हारी है आप पुरानी बुक में 40 दिया हुए नई बुक में 30 दिया रखता है तो बेटा यहां से क्या हो गया यह हो गया speed distance कितनी कवर करेगा करते टाइम आट करना है वह सब्सक्राइब करना कि अभरे g टी है तक शूर्ट करना थे क्वाद रखना है कि सभी अधु ओम और प्र्यक कर दहला किया रख कि ने ऊफम्हारी करना wykon आहां X प्लस X है और 2 टाइम कितना टी। टू लीछ सकते हैं की लेक्साही और ग्लक्रस और 2 एक्सी कितना ये इसको सव्ग करने के लेना पड़ेगा न इसको सॉल्ब करने के which unexamством कि कि टू प्लस टू एक्स छीख़ेड़र्गं सब यह सब को समझ आ रहा है कि यह मेटेमेटिक अबेसिक केंसरों करडों मैं एकसर जा ओफ जाए़ गा imoi है ऐकसर से एकसर हो जाएगा थे नोि टू- नदू- आप्शा वाईव टू इंटू 60 अपन 5 5 से 60 को कैंसल करेंगे 12 टू इंटू 12 इट बिकम्स 24 कितना आगे विटा 24 किलो मीटर पर आर 24 कि विटा 3 प्लस 2 कितना होता है छीक है कोई नहीं कोई नहीं होता है कि तमन्द में आ गया इस तरह के विश्चन्स आप ऐसे मैथेड से भी लगा सकते हैं इस मैथेड से आप लगाईएगा आंसर आपको मिल जाएगा ठीक है अगर यही क्वेश्चन यही क्वेश्चन हमें क्वेश्चन में यह दिया होता कि वो सेम डिस्टेंस असे मतलब नहीं होता वो टाइम इक्वल दे रखा होता अगर time duration same है तो बहुत ही आसान है उसका average speed find करना उसके लिए आपको क्या करना है मालनी जब पहली velocity v1 दिया हुआ है और दूसरी velocity v2 दिया रहा है तो v1 प्लस v2 upon 2 कर दो बस काम खतम लेकिन ये तभी लगाएंगे आप जब time equal दिया होगा तब तो या 2 से ज़्यादा average speed दे र खाओ तो आप क्या करेंगे अगर मालो 3 दिया होता 4 दिया होता तो क्या करते वी 1 प्लस v2 प्लस v3 upon 3 जितना दिया रहेगा उसी से divide करेंगे चार दिया होगा, तो चार से डिवाइड, पांस दिया होगा, तो पांस से डिवाइड, लेकिन condition क्या है, हाँ, answer same आएगा, चाहिए इस तरह से करोगे, इतने हाँ, लेकिन condition ये विट टाइम सेम होना चाहिए, इसमें time सेम नहीं दिया था, इसको solve करने का यही एक method है, जिसमे में टाइम सेम दिया होगा उसके लिए यह मैठट अब अप्लाई करेंगे कि यहां पर डिस्टेंस सेम दिया था टाइम सेम नहीं दिया था कि समझ में आया कि कौन सा कि हाँ टाइम होना चीए तब उसको चाहो तो इस मैठट से भी सॉल्व कर सकते हो तब भी आंसर सेम आएगा डिरेक्ली लगाना चाहते हो तो बाई डिरेक्ली कभ यूज़ होगा जब आपको मिल जाए अगर आपको दिया हुआ है टाइम एक्वल दे रखा तो आप इतना लंब क्यों करोगे तो इस आंसर चाहिए ना सुल्वीशन थोड़ी ने चाहिए तो महां पर इस्तवाल करने में काम आएगा जब मानलों में दे रखा है तुम डाइक्ली आंसर लगा देंगे फॉर्म्ला लगा देंगे काम कतम ठीक है चलो अगला कुशन देखते हैं अ मोटर बोट स्टार्टिंग फॉर्म रेस्ट ऑन लेक एक्सेलरेट इना स्ट्रेट लाइन एट कॉंस्टेंट रेट ऑफ थी मीटर पर सेकेंड इस्पायर और एट सेकेंड हाव फार दस दा बोट ट्रेवल डियूरिंग दिस टाइ कुशन में कह रहा है कि एक मोटर बोट है वो रेस्ट से स्टार्ट करती है इस्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट का मतलब क्या है इस्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट का मतलब क्या है इस्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट का मतलब क्या है इस्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट का मतल घ्रह जीरों है बाइं अगर हम कहते हैं कि आप बाइक स्टार्ट करते हो तो ारेश्ट से ही तो इस्टार्ट करते हो अपनी जरुआ सिपते हैं आपको मीट्र है जो स्पीड होता है जिसमें आप किलो कीलो मिटर पर बता हैं कि पहले क्या हुता है यह जैसे जैसे आप एक्स एक्सचलरेटर लेते हो यह जैसे आप एक्सचलरेटर लेते दोसितिथे हैं तो आपski स्पीड द्यूर क्या होती है नाउनवी अनी सिटों इसी स्पीड को युनिफॉर्म स्पीड नहीं कहते हैं वहाँ पर टोटल क्या डिस्टेंस इक्वल होगा स्पीड तो चेंज हो रही है ना बार-बार समय के साथ स्पीड तो बढ़ रही है तो फिर उनिफॉर्म स्पीड तो होई नहीं सकता हो सकता है क्या नहीं हो सकता लेकिन युनिफॉर्म acceleration हो सकता है जैसे इस question में दे रखा है कि आपका acceleration कितना होना चाहिए at a constant rate of 3 meter per second square acceleration दे रखा है आपको acceleration कितना दे रखा है 3 meter per second square acceleration दे रखा है और कितने time तक चलते हैं कितने time तक चलते हैं 8 seconds तक चलते हैं ठीक है आप से पूछ रहा है कि हमें बता दीजिए कि इस time duration में आप कितने दूर पहुचेंगे मतलब आपका displacement कितना होगा कितने दूर पहुचेंगे मतलब क्या है आपका displacement कितना होगा यह हमें बता दीजिए बस समझ रहा हो question का मतलब तो इसमें क्या करें बिटा क्या लगाना पड़ेगा एक्वेशन ओफ मोशन लगाना पड़ेगा न्यूटन का एक्वेशन ओफ मोशन नहीं है ठीक है न्यूटन का नहीं है सेकेंड चेप्टर में पड़ेंगे न्यूटन का लौफ मोशन है equation of motion नहीं है equation of motion equation of motion बेटा Newton नहीं दिया था चलो तो second equation हमारे पास क्या है second equation है s is equal to ut plus half a t square ध्यान रखो बेटा यह equation of motion आप तभी यूज करोगे जब question में acceleration दे रखा होगा अगर acceleration नहीं दिया है तो आप simple formula यूज करोगे speed equals to distance upon time distance upon time यह formula यूज करोगे कब जब acceleration क्या होगा zero होगा अगर acceleration zero है तभी यह formula apply कीजेगा अगर acceleration zero नहीं है तो फिर आप equation of motion को apply करेंगे equation of motion apply करेंगे if acceleration is not equals to zero but if acceleration is equals to zero we have to use the formula of speed equals to distance upon time clear initial velocity zero time कितना है eight है plus half a की value कितनी है three है और टी कितना है eight है तो eight का square कर दिया यह value तो total zero हो गई वेटा यह value तो हो गई zero plus one upon two into three into 64 यही तो होगा तू से 64 को डिवाइड करेंगे 32 बचेगा तो यहां से जीरो हो जागा जीरो को गयप कर दें three into 32 three into 32 करेंगे कितना है गा 96 मीटर तो कितना distance कवर करेंगे हम 96 मीटर की distance कवर करेंगे अब मैं अब मैं टेंडेंस ले लेता हूं उसके बाद फिर पढ़ाते हैं आगे है एक मिनट एक मिनट में अटेंडेंस ले लूँ फिर इस तरी शॉटेज़ेंगे हाँ तो क्लास ओवर करते हैं अगली मतलब नेक्स्ट क्लास में आपको समझाएंगे तेरागी तो माजा नहीं है एक माजा नहीं आएगा